मान लो मेरे पास एक वेबसाइट है, उसमें एक साइड बार है। मान लो मैं एक बटन पे क्लिक करता हूं तो साइड बार निकल के आता है लेफ्ट साइड से। आप मुझे खुद बताओ कि साइड बार कुछ इस तरह से आता हुआ अच्छा लगेगा या फिर कुछ इस तरह से आता हुआ अच्छा लगेगा। ये जो स्मूथ ट्रांजिशन आपने अभी अपनी स्क्रीन पर देखा, ये Transition Property की सहायता से बनाया जाता है सीएसएस में। यानी कि हम कहते हैं कि एक प्रॉपर्टी से दूसरी प्रॉपर्टीज तक जाने में एक बहुत ही स्मूथ ट्रांजिशन हो ताकि वो आईज को अपीलिंग लगे। आज के इस वीडियो में इसी तरह के ट्रांजिशंस को बनाना सीखेंगे। इस वीडियो को लाइक कर देना और नीचे कमेंट सेक्शन में सिग्मा बैच भी जरूर लिख देना। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, let's roll the intro. So guys, आ चुका हूँ कंप्यूटर स्क्रीन में दोबारा वापस और एक नया फोल्डर बनाऊंगा वीडियो 45 के नाम से। अब ये जो ट्रांजिशन होता है वो होता क्या है, सबसे पहले ये बताऊंगा, क्योंकि अगर आपको यही नहीं पता ट्रांजिशन क्या होता है तब आप लोग इस प्रॉपर्टी को समझ नहीं पाओगे उतने अच्छे से। ट्रांजिशन का मतलब होता है कि एक स्टेट से दूसरे स्टेट में बहुत ही स्मूथली जाना, ठीक है। तो CSS Transition में क्या होता है, बिल्कुल वही चीज़ होती है कि यार एक स्टेट से दूसरी स्टेट में बहुत ही स्मूथली जाना। अब मान लो मेरे पास एक कंटेनर है, ठीक है, और इसके बाद मेरे पास इसके अंदर एक बॉक्स है, और मान लो मैं यहाँ पर कुछ स्टाइल्स लिखता हूँ, तो मैं यहाँ पर एक स्टाइल डालूंगा। अब इसके बाद मान लो मैं इसमें कुछ स्टाइल्स डालूंगा, यहाँ पर मैं डॉट कंटेनर लिखूंगा और इसके बाद मैं यहाँ पर डॉट बॉक्स लिखूंगा। डॉट कंटेनर के अंदर मैं क्या लिखूंगा, डॉट कंटेनर के अंदर मैं लिखूंगा बैकग्राउंड कलर, एक तो लिख देते हैं रेड, ठीक है। अब आप ये मत कहना रेड क्यों चूज कर रहे हो, मेरी मर्जी है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर इसमें बैकग्राउंड कलर लिखूंगा let us से एक्वा मरीन। चलो यार ऐसी बात है तो एक्वा कर देता हूँ, इतनी भी कोई बुरा मानने वाली बात नहीं है, ठीक है। ये कर दिया मैंने, एंटीक वाइट कर दिया। अब आपको मैं इसका प्रीव्यू दिखाऊंगा तो आप कहोगे भाई देखा हुआ है प्रीव्यू, मुझे पता है, लेकिन इसकी विड्थ हाइट मैंने नहीं डाली है तो इतनी भी जल्दी अभी हमें नहीं करनी है। तो मैं इसकी विड्थ कर दूंगा let us से फिफ्टी वी डब्ल्यू, और मैं इसकी हाइट कर दूंगा से फोर्टी वी एच, ठीक है। और इधर मैं क्या करूंगा कि 10 गुना कम कर दूंगा इसकी हाइट। बेसिकली एक बहुत ही सिंपल सा बॉक्स आपको बना के दिखा रहा हूँ। तो ये हमारा जो स्ट्रक्चर है वो खड़ा हो गया अभी, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि ये ट्रांसलेट हो जाए आगे की तरफ। तो अगर मैं इसमें एक क्लास लगा दूँ, मान लो मैं क्लास लिखता हूँ यहाँ पर डॉट टी आर जो कि ट्रांसलेट करेगी, मैं यहाँ पर इसको इसका नाम ही रख देता हूँ ट्रांसलेट। और इसमें मैं क्या करवा रहा हूँ, कह रहा हूँ कि भाई जो ट्रांसफॉर्म है उसको कर दो आप ट्रांसलेट एक्स, हमने बात करी है इसकी ट्रांसलेट एक्स, और लेटेस्ट से हम करते हैं इसको टेन परसेंट, ठीक है। और उसी के साथ साथ ट्रांसलेट वाई मैं करना चाहता हूँ उसे टेन परसेंट, ठीक है। तो अगर मैं ट्रांसलेट एक्स ट्रांसलेट वाई कर दूँ और इस पर जैसे ही मैं ये क्लास लगाऊंगा ट्रांसलेट नाम की, क्या होगा, मैं मान लो यहाँ पर लगाता हूँ ट्रांसलेट नाम की क्लास, तो जैसे ही मैं इसमें ट्रांसलेट नाम की क्लास लगाऊंगा ये ट्रांसलेट हो जाएगा दस दस परसेंट, ठीक है। दस परसेंट एक्स में ट्रांसलेट हो जाएगा, दस परसेंट वाई में ट्रांसलेट हो जाएगा, और वो जो परसेंटेज होगी वो इसके विड्थ की परसेंटेज होगी, ठीक है। तो मैं अगर इसको लेट से थोड़ा ज़्यादा भी कर देता हूँ ना, या फिर मैं एक काम करता हूँ इसको वी डब्ल्यू ई क्यों ना कर दूँ, मैं इसको वी एच ई क्यों ना कर दूँ, ताकि ये थोड़ा हिलता हुआ भी दिखे। तो ये नीचे आ गया, ठीक है। अब अगर मान लो मैं इसमें से ये क्लास हटाता हूँ, आपको दिखाता हूँ इंस्पेक्ट करके। ये काम हम वैसे JavaScript से करते हैं, बट अभी मैं आपको दिखाता हूँ। अगर मैं इसको ऐसे कर दूँ और मैं इसको लगाऊं तो ये देखो एकदम से आ रहा है, एक झटके से आ रहा है ये, ठीक है। तो एक झटके से आने का क्या मतलब है? एक झटके से आने का ये मतलब है कि यार ये स्मूथ नहीं है ट्रांजिशन, ये नहीं है कि आराम से आ रहा है, बिल्कुल नहीं, ऐसा ये नहीं कर रहा है। अब क्योंकि ये आराम से नहीं आ रहा है इसलिए हमें इसको स्मूथ बनाना है और वही करती है Transition Property. तो मैं सिंपली क्या करूँगा, मैं कहूँगा कि यार जहाँ पर भी डॉट एक्स, डॉट ट्रांसलेट लगा हुआ है या फिर इस एलिमेंट में मैं क्या करूँगा, मैं कहूँगा ट्रांजिशन जो है Transition Property लगा दो। अब जो Transition Property होती है वो चार प्रॉपर्टीज से मिलकर बनी होती है। कभी भी Transition Property को डायरेक्ट मत सीखो, चार प्रॉपर्टीज सीखो। सबसे पहले Transition Property, Transition Property क्या है, ठीक है। फिर इसके बाद होता है आपका ट्रांजिशन, एक होता है Timing Function, फिर होता है ट्रांजिशन ड्यूरेशन, दूसरे नंबर पर आता है ट्रांजिशन ड्यूरेशन, फिर transition timing function, transition timing function, और इसके बाद आता है ट्रांजिशन डिले, ठीक है। तो ये जो चार फंक्शंस हैं ये आप लोग याद कर लो। मैं कौन सी प्रॉपर्टी को ट्रांजिशन करना चाहता हूँ, ट्रांसफॉर्म वाली प्रॉपर्टी को ट्रांजिशन करना चाहता हूँ। कितनी ड्यूरेशन, तीन सेकंड्स करता हूँ मान लो। क्या फंक्शन होगा, ईज इन होता है हमारे पास, एक ईज इन आउट होता है, और भी बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। आप लोग अगर ऐसे करोगे तो देखो बहुत सारे फंक्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे। इसका क्या मतलब है मैं आपको बताता हूँ, बट अभी के लिए हम लोग यहाँ पर ईज इन आउट करते हैं। Ease in out, ease in और ईज आउट का क्या डिफरेंस होता है ये मैं आप लोगों को बताऊंगा। और ट्रांजिशन डिले जो है, मान लो मैं कहता हूँ कि भाई चार सेकंड के बाद मुझे चाहिए, या फिर मुझे कम से कम एक सेकंड के बाद चाहिए। चारों प्रॉपर्टी समझाता हूँ कौन सी प्रॉपर्टी में ट्रांजिशन लगना चाहिए। सबसे पहले इसका आउटपुट दिखाता हूँ आप लोगों को कैसा होगा। देखो मैं इसको रीलोड करूँगा, जैसे मैं इसको रीलोड करूँगा आप देखना यहाँ पर मैं जैसे ये ट्रांसफॉर्म हटाऊंगा यहाँ से, ये देखो चला गया ऊपर। और ये यहाँ से वहाँ तक जाने में कितने सेकंड लेगा, ये लेगा चार सेकंड। जितने भी मैंने लगाए थे वहाँ पर, कितने लगाए थे मैंने, तीन सेकंड लगाए थे ट्रांजिशन ड्यूरेशन। यानी कितनी ड्यूरेशन के लिए आप ट्रांजिशन कराना चाहते हो वो होती है आपकी ट्रांजिशन ड्यूरेशन। तो वो मैंने क्या रखा था, तीन सेकंड रखा था। ट्रांजिशन डिले से क्या होगा, जैसे ही क्लास लगाई गई कितनी देर बाद असर पड़े, तो वो होता है ट्रांजिशन डिले। देखो मैं जैसे ही टिक करूंगा उसके एक सेकंड के बाद काम चालू हो जाएगा। ये करा मैंने टिक, एक सेकंड के बाद ये देखो नीचे आया और तीन सेकंड तक चलेगा ये नीचे, ठीक है। तो ये ट्रांजिशन ड्यूरेशन और ट्रांजिशन डिले में ये डिफरेंस होता है। ट्रांजिशन ड्यूरेशन मतलब कि ये एनिमेशन कितनी देर का चलेगा, ट्रांजिशन डिले का मतलब ये एनिमेशन कितनी देर बाद चलेगा। अब मैं यहाँ पर एनिमेशन शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि आप एनिमेशन प्रॉपर्टी से कंफ्यूज हो जाओ, वो मैं आप लोगों को आने वाले वीडियोस में बताऊंगा। लेकिन ये होता तो कुल मिला के एनिमेशन ही है ना, लेकिन प्रॉपर्टी का नाम एनिमेशन नहीं है, ट्रांजिशन है, ठीक है। तो ये ट्रांजिशन जो है हम कर रहे हैं किसको, ट्रांसफॉर्म प्रॉपर्टी को। जो ट्रांसफॉर्म प्रॉपर्टी लगी हुई है इसमें वो ट्रांजिशन होगी, यानी एक से आप एक से सौ तक ना जाने की बजाय आराम से जाओगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ ऐसे सौ तक। जैसे आपने कभी पेट्रोल डलवाया हो तो आपने देखा होगा कि वो एकदम से वन से फाइव हंड्रेड नहीं होता, एकदम से ट्रांजिशन होता है। वन होता है, टू होता है, वो चलता रहता है, वो टू पॉइंट थ्री थ्री होता है, फिर थ्री पॉइंट एट एट होता है, करके आपका पेट्रोल डल जाता है सौ रुपये का, ठीक है। बीस रुपये का भी डलवाते हैं कुछ लोग तो, लेकिन डल जाता है कुल मिला के, ठीक है। आप कितने का डलवाते हैं मुझे नीचे बताएं कमेंट सेक्शन में, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे कि आगे बढ़ेंगे और इन चारों प्रॉपर्टीज़ को एक प्रॉपर्टी में कंबाइन करना सीखेंगे। अब क्या होता है ना कि ये चारों प्रॉपर्टीज़ को आप एक प्रॉपर्टी में कंबाइन कर सकते हो, कि इतना लंबा कौन लिखेगा, इतना टाइम किसके पास है। हम यहाँ पर जो है लॉरेम 59 तो लिखते नहीं है, लॉरेम 25, सॉरी लॉरेम 23 और लॉरेम 34 और लॉरेम 45 लिखते हैं। इतना टाइम हमारे पास कहाँ है इतनी चार प्रॉपर्टीज़ लिखने का। तो इसका एक शॉर्ट हैंड होता है। शॉर्ट हैंड बताने से पहले मैं आपको बताता हूँ कि आप ट्रांजिशन ऑल भी कर सकते हो। ट्रांजिशन ऑल करने से ये सारी प्रॉपर्टीज़ पे लग जाएगा। जैसे मान लो कि मैं ट्रांसलेट लगाकर इसका बैकग्राउंड कलर चेंज करके लेटर से ब्लू करता हूँ, ठीक है। तो आप देखो कि मैं जैसे ही ये वाली प्रॉपर्टी हटाऊंगा, मैं ट्रांसलेट क्लास इसमें से हटाऊंगा, मान लो मैंने हटाई ट्रांसलेट क्लास, और जैसे ही मैं यहाँ से ट्रांसलेट क्लास लगा दूंगा, मैं ज़रा अपना फेस गायब करता हूँ, तो देखो मैंने यहाँ पर ट्रांसलेट क्लास जो है वो हटाई थी, अभी मैंने हटाई, एंटर मारा, जैसे ही मैं ट्रांसलेट क्लास हटाऊंगा तो देखो ऊपर चला गया ये, ठीक है, और इसका कलर भी चेंज हो गया। और जैसे ही मैं इसमें ट्रांसलेट क्लास लगा दूंगा, एंटर मारूंगा, तो ये देखो एक सेकंड के बाद नीचे आ जाएगा और कलर इसका चेंज होता हुआ, ट्रांजिशन होता हुआ चेंज होगा, क्योंकि मैं कलर प्रॉपर्टी को भी ट्रांजिशन कर रहा हूँ। अब मान लो मैं ट्रांजिशन करना चाहता हूँ दो प्रॉपर्टीज़ को, तो मैं कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज़ का इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो इंस्टेड ऑफ सेइंग ऑल मैं कह सकता हूँ भाई कलर को करो ट्रांजिशन और उसी के साथ साथ ट्रांसफॉर्म को करो ट्रांजिशन। तो ये करने से भी मेरा काम हो जाएगा। तो मैंने कलर और सॉरी बैकग्राउंड कलर को करना था मुझे, मैं कहूँगा भाई एक तो बैकग्राउंड कलर को करो और एक ट्रांसफॉर्म को करो। तो यहाँ पे अगर आप आओगे और इसके बाद ये काम दोबारा करोगे, मान लो ये जो ट्रांसलेट क्लास है इसको आप हटाओगे यहाँ से, तो जैसे ही आप हटा के ये करोगे तो ये देखो एक सेकंड के बाद ये चला गया ऊपर। तो सिर्फ दो प्रॉपर्टी को भी आप ट्रांजिशन करा सकते हो, लेकिन ऑल का आप इस्तेमाल कर सकते हो अगर आपको सारी प्रॉपर्टीज़ को ट्रांजिशन कराना है तो। ट्रांसफॉर्म आप मल्टीपल भी लगा सकते हो, जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि भाई अगर आप इसको स्केल भी करना चाहते हो तो मैं अगर यहाँ पर कहूँ स्केल और मैं कह दूँ मान लो टू, ठीक है, तो ये बड़ा भी हो जाएगा, ठीक है। तो आप देखो ये बड़ा हो गया है। और इस पे से अगर मैं हटा दूँ ये क्लास ट्रांसलेट वाली, मान लो मैं ट्रांसलेटेड कर दूँ इसको, तो ये क्लास तो है ही नहीं, तो ये ऊपर चला जाएगा वापस, देखो छोटा हो गया, फिर ये बड़ा हो जाएगा, नीचे आएगा। तो जैसे मैं ट्रांसलेटेड को ट्रांसलेट कर दूंगा तो, तो ये क्लास लग गई, एक सेकंड के बाद नीचे आ जाएगा ये इस तरह से, ठीक है। अब Timing Function के बारे में बताता हूँ थोड़ा। तो देखो Timing Function देखो इस तरह से होते हैं। यहाँ पर आपका जो डेव टूल है ना बहुत अच्छा दोस्त है। तो Transition Timing Function सबसे पहले लीनियर देखो, लीनियर का क्या मतलब होता है, यहाँ से यहाँ की तरफ जाता है एकदम ग्रो करता हुआ, ठीक है, कि यार स्पीड इसकी बढ़ती चली जाती है। फिर इसके बाद होता है आपके पास ईज इन आउट, ठीक है, क्या होता है ईज इन आउट, ये ईज इन आउट है। और आप यहाँ पर नीचे देखो तो लिख कर भी आ रहा है, ये ईज इन आउट है, ये कुछ इस तरह से चलता है। आप अपना फंक्शन भी बना सकते हो बाय the way, इसको खींच के कुछ इस तरह से। और एनिमेशन कैसा चलेगा ये देखो, ये ऐसे दिख रहा है, ठीक है। तो ये एनिमेशन कुछ ऐसे चलेगा कि भाई ये स्पीड बढ़ेगी, फिर एकदम कांस्टेंट हो जाएगी, ठीक है। तो ये देखो ये एनिमेशन ऐसे चलेगा। अगर आप चाहते हो ऐसे चले तो ये ऐसे चलेगा, अगर आप चाहते हो ये ऐसे चले तो ये ग्रो करता हुआ स्लो हो जाएगा। देखो पहले स्पीड बढ़ेगी एकदम से, फिर सैचुरेट हो जाएगी, रुक जाएगी, ठीक है। तो आप ऐसे कर, ऐसे करोगे तो ये और ऐसे हो जाएगा। देखो ऐसा हो गया कि बहुत तेज़ आएगा फिर स्लोली स्टॉप करेगा, ठीक है। तो ये देखो इसके ट्रेसेस भी आपको दिख रहे हैं, और आप अपना भी बना सकते हो। अगर मान लो आप इस फंक्शन को यूज़ करना चाहते हो बनाने के बाद, ये इसको कॉपी करो, कॉपी करके यहाँ पर ले आओ, जहाँ पर मैंने ease out ease in out लिखा था वहाँ पर ले आओ आप। तो ये क्यूबियर क्यूबिक बेजियर फंक्शन हो गया। ये फंक्शन याद नहीं करना है, ठीक है, point two two four three ये सब याद करने मत बैठ जाना, ये खुद बना लो यहाँ पर आके। और भी टूल्स होते हैं बनाने के, बट मेरे हिसाब से तो वेब डेवलपमेंट कर रहे हो तो सबसे बढ़िया टूल ये होता है। अगर आप लोग एडिटिंग वगैरह करता है कोई तो आपको पता होगा ये प्रीमियर प्रो में भी होता है। जब आप स्केल इस्तेमाल करते हो या फिर आप जब स्मूथ एनिमेशन बनाने की कोशिश करते हो तो, तो आपके की फ्रेम्स में आप राइट क्लिक करके कर सकते हो, ये सेलेक्ट कर सकते हो, temporal interpolation, ease in out, वो सब होते हैं ऑप्शन, ठीक है। बट प्रीमियर प्रो कभी और देख लेंगे हम। अभी हम लोग देख रहे हैं यहाँ पर सी एस एस। तो यहाँ पर देखो ईज आउट ऐसा फंक्शन होता है, ऐसा चलेगा ईज आउट, ये देखो ऐसा चलेगा, मैंने बिगाड़ दिया ईज आउट, बट ऐसा चलेगा। ये होता है हमारा फास्ट आउट, लीनियर इन, और यहाँ पर ये ईज इन है। देखो और भी बहुत सारे फंक्शंस हैं, ये ईज इन है, ये साइन है, ये इन क्वाड्रेटिक है। देखो बहुत सारे फंक्शंस हैं यार, देखो इतने सारे फंक्शंस हैं। आपको कौन सा चाहिए आप वो ले सकते हो, यहाँ से कॉपी करके पेस्ट कर लो, यूज़ कर लो, ठीक है, एज सिंपल एज that. तो कुल मिलाकर ट्रांजिशन में यही है यार, ठीक है, इससे ज़्यादा कुछ है नहीं और। लेकिन एक चीज़ और बताता हूँ, Shorthand Property जो कि क्या होती है, इन चारों को एक कर देती है। जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि यार हम लोग आलसी लोग हैं, हम लोग के पास कहाँ इतना टाइम है। तो आप लिखो यहाँ पर ट्रांजिशन और इसके बाद ये चार चारों प्रॉपर्टीज़ लिख दो कि यार मैं सारी प्रॉपर्टीज़ करना चाहता हूँ, तीन सेकंड के लिए करना चाहता हूँ, ईज इन आउट करना चाहता हूँ, या मान लो ईज इन करना चाहता हूँ, चलो ईज इन आउट ही कर देते हैं, और एक सेकंड का डिले। तो ये चारों प्रॉपर्टीज़ सेट हो गई। उसके बाद भी अगर आपको हेल्प चाहिए तो आप एम डी एन रेफरेंस पर क्लिक करो और आप इसके एम डी एन रेफरेंस पर चले जाओगे, और यहाँ पर देखो एम डी एन रेफरेंस में आपको सारी ये सब देखो कमेंट के साथ सिंटैक्स देखने को मिलता है। तो सिंटैक्स रटना इज़ नेवर माई प्रायोरिटी, मैं तो कॉन्सेप्ट को समझता हूँ। और वी एस कोड से सीधा यहाँ पर आना काफ़ी अच्छा फील कराता है, क्योंकि ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन पे आप लोग आते हो और चीज़ों को देख पाते हो, ठीक है। सो यहाँ पर आप लोग देखो कि ये जो है काम कर रहा है। अगर मैं आप लोग को अपना पेज दिखाऊँ तो, तो अगर मैं इसको ट्रांसलेटेड कर दूँ तो एक सेकेंड के बाद ये ऊपर चला जाएगा, ठीक है। और मैं इसको दोबारा से ट्रांसलेट कर दूँ तो ये एक सेकंड का डिले है, तीन सेकंड तक चलेगा, मतलब सब कुछ काम कर रहा है, ईज इन आउट भी काम कर रहा है। ज़रा इस फंक्शन को बदल के देखते हैं यार, थोड़ा ऐसा बनाते हैं, थोड़ा एग्रेसिव बनाते हैं इस फंक्शन को, ऐसा बनाते हैं, बहुत तेज़ जाएगा और फिर स्लो हो जाएगा, ऐसा बनाता हूँ बिल्कुल, बहुत तेज़ जाएगा फिर स्लो हो जाएगा, ठीक है, बहुत तेज़ जाएगा एकदम से फिर एकदम ये हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो फंक्शन है इसको मैं ले जाता हूँ कॉपी करके वहाँ पर। तो ये जो क्यूबिक बेजियर फंक्शन बनाया अभी मैंने, इसको मैं ईज इन आउट की जगह रख देता हूँ और मैं पेज को यहाँ पर रीलोड करता हूँ और इसको दोबारा से ट्रांसलेटेड करता हूँ।
और आप देखना ही देखो ऐसे गया, देखो कितनी, कितना एग्रेसिव स्टार्ट लिया इसने और फिर स्लो डाउन हो गया ये। और वापस से मैं अगर करूँगा ट्रांसलेट तो देखो एकदम एग्रेसिव स्टार्ट लेगा फिर स्लो हो जाएगा। तो इस तरह के भी फंक्शन आप बना सकते हो, जो फंक्शन अच्छा लगे वो यहाँ से बना लो और उसका क्यूबिक बेजियर इक्विवेलेंट ले जाके यहाँ पर ले आओ, आपका काम हो जाएगा, ठीक है। That was all about transition property. ज़्यादा मैं लंबा चौड़ा खींचना नहीं चाहता हूँ इस कोर्स को, चाहता हूँ कि short and to the point हम लोग रखें चीज़ों को। अगर आप लोगों ने एक्सरसाइज सॉल्व नहीं करी है पिछले वीडियो की तो कर लें सॉल्व, क्योंकि बहुत जल्दी उसका सॉल्यूशन आने वाला है और शाउट आउट मिलने वाला है लोगों को, तो टाइम है भी, रिकॉर्ड अभी नहीं करूँगा, टाइम आप लोग के पास है, आराम से आप इस ग्रिड को डिज़ाइन करो और आपको शाउट आउट मिलेगा। और बहुत सारे लोग कह रहे थे कि यार व्यूज़ कम हो गए हैं तो आप डिमोटिवेट मत होना, तो यार मैं तो व्यूज़ देख के बना ही रहा हूँ videos, to be very honest. मैं तो यार बना रहा हूँ, मुझे वेब डेवलपमेंट का दी बेस्ट कोर्स अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट डाल के बनाना है, अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट मेरा आना चाहिए, बस इतना मैं कर सकता हूँ, इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कर सकता, इतना ही है मेरे हाथ में और मैं वो कर रहा हूँ, ठीक है, बहुत अच्छे से कर रहा हूँ और आने वाले वीडियोस में भी करता रहूँगा। आप लोग गिटहब का कोड एक्सेस करें, इस Playlist को आप लोग एक्सेस करें, यहाँ पर क्लिक करके बुकमार्क करें या क्लिक करके सेव करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करते रहें यार, इससे मोटिवेशन बढ़ता है। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.